और चलिस प्रावज़ाद जार्कारी के साथ समवाता भारत दिक्षित हमासा जुर्ची के भारत देखिए अब उप्चुनाव महापार उप्चुनाव को लेकर घमासान भी तेज है दोनों कैंडिडेट के नाम भी यहाँ पर फाइनल है फिलाल क्या तस्वीरे वहाँ पर अब पर फिर से रस्मी सहनी को जैसे महापार उमीदबार उसके बाद कई जो पट्चासी तो उनकी नाराज की यहाँ पर दिखाई दे रही है आपने आप तस्वीर देखी कि शील दवाई और उनके साथ मुझे उनकी बच्की थी वह बेहब नाराज यहाँ पर लगाई और लगातार पार्टी शील दवाई की उलाना यहाँ पर करती उनकी पहले भी जब महापूरपत की दावेदारी जब गोश्ता हो थी तो सौम्या घूजर को बना दिया और अब एक बार फिर से रस्मी सहनी को यहाँ पर बनाया है और उनकी यह भी आरोप लगा है कि शील दवा चारों यह प्रत्यासी है जिनको कमरे के अंदर बठाके रख रखा गया है अलाकि इनसे पहले नामंक नहापूर बरवाए गया तो लेकिन उसके बाद रस्मी सहनी को सिर्फ यहां से रवाना किया गया है उसके बाद शील दवाई और उनकी जो बेटी है वो बेहद नाराज यहां पर नजर आई तो कि पहले भी जब महापूर पत की रेस में उनका नाम था तो सौम्या घुजर को पहले महापूर बनाए गया तो बेहद पहले भी जब शील दवाई यहां पहुची तब भी इस तरह के आरो परोन लगाये थे कि पहले भी उनको बंद कमरे के अंदर अब उनकी बेटी आपने वह तश्बीर भी आपर देखी कि पेटी बहुच नाराज यहां पर नजर आ रही थी और लगातार पार्टी को लेकर कई तरह के बयारा उनकी बेटी और शील दवाई ने आपर दी हैं कि उनको खमरे के अंदर बंद कर दिया गया है तो यहां पर लेकिन क्या मीडिया से बाची शील दवाई ने की क्योंकि बॉडी लेंग्वी से ऐसा लग नहीं रहा था आपने कहा कि बहुत सा आरोप भी और सवाल भी उठाए पार्टी पर क्या कुछ कहना था उनका लेकिन जिसको का से उनकी बेटी ने लगातार मीडिया के सामने जो आरोप आपके साथ करती है यह पहले भी किया है अब बखते नहीं आपके पास यही बखता है जब आप बहार निकलकर नामंगन दाकिल करो लेकिन मौजू जहां पर जो कार करता थे उन्होंने एबर फिर स कमरे को बंद यहां पर कर दिया गया अंदर चारों प्रिट्ट्यासी है आप देख सकते हैं कि रश्मी शैनी को ही सिर्फ नहीं ते रवना किया गया एक प्रिट्ट्यासी जो उम्वीद्वार की वेस में आपके उनको बाहर नहीं निकाला गया है इससे साब तोर पर यह दे जैसी वो बाहर निकलेंगे तो वो नाराजगी सामने आगी पार्टी नहीं चाती कि किसी परकार की नाराजगी वो यह पर बाहर आया और कॉंग्रेस उसका फाइदा उटा रहे यही कारण है कि उनको बंद कमरे के अंदर यहां पर रखा गया और किसी को भी मीडिया से बात है वो यहां पर लगाए गई है तो कहीं ना कहीं बाश्पा के अंदर उम्मीदवार के चैर होने के साथ साथ जो अंदरूनी जो कले है वो लेकितों का सामने आ रही है आपने वो तजबीर वी देखी जब चीज़ दवाई पहुची तो बेहद गुस्ते में आप अनरज़ अज़ा ज़ारी तो इस बार मैं पूरे पदादीकारियों से बात यहां पर करूंगी मेरा नाम क्यों नहीं आए कई सवाल है उन्होंने यहां पर उटाए लेकिन पदादीकारियों लगाता है उनसे यहां बात की और उसके बाद जिस पकार से बंद कमले के अंदर जा यही तश्बीर आवा आप देखने की किस तरह से शील लगाई की बेटी ने आरोफ यहां बाजपाप लगाई लेकिन लगातार हलाकि पेटी को समझाती हुए यहां पर नज़र आई लेकिन बेहत गुस्से में आप नज़राई कि आपके पास अंतिम मोका है अब नहीं तो क पार्टी के लिए बनन रखा जाएगा नहीं निकल सकते हैं किस तरह की मीटिंग और अप दिखार ने की पद्रिकार है उनोंने चांत कर आए उनका जा लेकिन अंको के पैंड़ी बनाया जाएगा उन्हें रूंग के अंदर रखा गया भारत देखे चुलाल नामंकन दाखिल करने का जो समय है वो तीन बज़े तक हैसो था फिलाल दो बीस याने की अभी चालीस मुट और से तो चालीस मुट तक कि तमाम जितने भी दाबेदार थे जो महापूर की सुची में लगाता है उनका नाम चल रहा था वो तीन बज़े त करने का समय जब समय वो जा गाइगा उसके बाद ही इनको यहां से चुड़ा यहां पर जाएगा क्योंकि रसमी सेहनी फिलाल बार्थपा मुक्थे नामंकन पत्र ब्ज़े करने के लिए पंचेंगां और कुछी देर में जब वो नामंकन दाखिल करने के लिए तीन बज़् जब समाप तो जाएगा उसके बाद ये तमाम जितने भी उम्मीदवार थे जो दौर में चल रहे थे उनको यहां से छोड़ा जाएगा जी बिल्कुल लेकर इस उप चिनाओ कि जिस तरह से हल चल पहले भी थी और अब जब और ज़्यादा घमसान देखने को मिलना है के पहले कि बिलकुल निशित रूसे से इस बात में कोई दोराय निया की इस बार के जो मेर का चुनाब है वह यह नहीं कहा सकता कि एकतरफा बाजपा के कपजे में है क्योंकि हाला की भूमत बाजपा के पास है लेकिन जिस पार कि इस्तितिया फ़िलाल के इह हम पर देखनो पुरी एक्षिन की दार देखने को मिलती है। वो मैदान में जब पूथे हैं तो बैदन की जो प्रमने क्रिएक्षपा बना है। बड़ी बात नहीं है कि फिर से एक बार दोबरा उस तरह का प्रकरने बोड़ाया जाता कि क्योंकि अभी अब देफ्तार को मद्दान होना है ऐसे में लगातार कॉंग्रेस प्रताप सिंग खाचे नहीं से एक और बयान दिया थे कि कुछ भाष्पा के पार्षद ने मुस्त्य पार्षद नहीं पहुचे तो कहीं नहीं कहीं कॉंग्रेस लेदली अमीदबार सोंपर करके भाष्पा से जितने पार्षद यहां पर तोड़ सकती है तो एक इस तरह का खेल है वो यहां पर हो जगता है और कहीं जब यह पार आएंगे जब आए उसके बाद किस परकार किस पर करता है वो सब सारी चीज देखने होगी लेकिन यह का आज असकता है कि महापोर का मुकाबला सीधा नहीं हो सकता क्योंकि विल्टस में यहां पर मुकाबला होगा क्योंकि बाष्पा के पास इसको बरकडा रखने की चुनोती होगी तो बहीं दूसरी और कॉंग्रेस को मुकाबला कि दूसरी कि दूसरी होगी कि कौंग्रेस के पास खूने का para के बास्ट कर पर की अचार के पास है तो लेकिन पछेलों मेंदेट था विष्णू राटा के बड़त भी लेकिन बड़ने में कोई समय लगता देखते हैं कि पार्शदों में रस्मी सहनी के जो नाम लेकर कितनी विष्वास यहां पर दिखाते हैं पार्शद क्योंकि फिलाल रस्मी सहनी विद्धु समयती है कि चेर्मेन है उनका नाम यहां पर डिक्लेर हुआ है कि तो कई तरह की जो लॉबिंग वो किस तरह से काम आती है क्या वाजपा के जो बड़े निता है तमाम जितने भी पार्शदों को एक जाजम पर बठाकर बोट यहां पर डलबा पाएंगे या फिले भी आपसे अपडेट लेंगे फिलाल के शुक्रिया इस पूरी जानकारे के लिए चली सिक्साइब